दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान इससे रिलेटेड जो है इम्पोर्टेंट फोर्टी प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में एक बेल आइकन आएगा, उसे ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है? तो देखिए केवल भारतीय नागरिकों को ही जो है ये अनुच्छेद पंद्रह, सोलह और उन्नीस में प्रदत्त मूलभूत अधिकार जो है ये केवल भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त में सभी। इसके अलावा मौलिक अधिकार से रिलेटेड जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो, वो यहाँ पर हमने लिख रखे हैं। देखिए पहला दिया गया है, भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो देखिए जिस टाइम पर संविधान बनकर तैयार हुआ था यानी मूल संविधान में टोटल सात मौलिक अधिकार दिए गए थे, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन किया गया जिसमें एक जो संपत्ति का अधिकार था उसे मूल अधिकार की सूची से हटाकर कानूनी अधिकार बनाया गया। तो याद रखना है अभी कितने हैं, ये कम हो गए हैं, छः मौलिक अधिकार हैं। क्वेश्चन नंबर मतलब अगला क्वेश्चन दिया गया है, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो राष्ट्रपति। याद रखना है मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? राष्ट्रपति कर सकते हैं। मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो मूल अधिकारों को सबसे पहले जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई। मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो ये भाग टू में वर्णित है। याद रखना है मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? भाग टू में वर्णित है। मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको प्रदान किया जाता है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय को जो है प्रदान किया जाता है। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन संविधान के किन अनुच्छेदों में है? तो मौलिक अधिकारों का वर्णन जो है अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक में वर्णित है। ठीक है, याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न कथन पर विचार करें। तो देखिए यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं, आपको इस इन तीनों कथनों पर विचार करना है। देखिए पहला कथन दिया गया है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। तो देखिए ये कथन बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा कथन है, राज्यसभा राज्यसभा सदस्य के लिए कम से कम पैंतीस वर्ष आयु होना आवश्यक है। तो ये भी कथन जो है बिल्कुल करेक्ट है। और तीसरा कथन दिया गया है, राज्यसभा अस्थायी सदन है, लेकिन इसके एक चौथाई सदस्य प्रति दूसरे वर्ष पद मुक्त हो जाते हैं। तो ये भी कथन जो है करेक्ट है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, धन विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकती है? धन विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकती है? तो अधिकतम जो है ये चौदह दिनों तक रोक सकती है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, कोई व्यक्ति उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने का पात्र होगा जब वह, तो देखिए उच्च न्यायालय न्यायाधीश होने की क्राइटेरिया इसमें पूछा गया है। तो देखिए सबसे पहले जो है भारत राज्य क्षेत्र में कम से कम दस वर्षों तक न्यायिक पद धारण किया हो या लगातार दस वर्ष तक उच्च न्यायालय या न्यायालयों में अधिवक्ता रहा हो, तब जो है ये उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने के लिए जो है मतलब नियुक्त होने के लिए जो है मतलब रेडी है। तो ये क्राइटेरिया उनके पास होना चाहिए, दस वर्षों तक किसी न्यायालय में जो है एक्सपीरियंस कार्य का अधिवक्ता का कार्य किए हो तब जो है वो नियुक्त किए जा सकते हैं। तो याद रखना है आपको। तो यहाँ पर केवल ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वित्तीय आपात उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संकल्प सदन के दोनों सदनों द्वारा कितने माह के भीतर होना चाहिए? वित्तीय आपात उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संकल्प सदन के दोनों सदनों द्वारा कितने माह के भीतर होना चाहिए? तो देखिए ये दो माह के भीतर होना चाहिए। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। वित्तीय आपात की बात करें तो ये अनुच्छेद 360 में आपको याद रखना है। वित्तीय आपात कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 360 में है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में पहली बार केंद्र सरकार के विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया? तो देखिए भारत में पहली बार केंद्र सरकार के विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव जो है कब लाया गया? उन्नीस सौ तिरसठ में लाया गया। याद रखना उन्नीस सौ तिरसठ में, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के प्रवर्तन के लिए किस अनुच्छेद में उपबंध किया गया है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के प्रवर्तन के लिए किस अनुच्छेद में उपबंध किया गया है? तो ये अनुच्छेद सैंतीस में जो है उपबंध किया गया है। ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो ये भाग चार में राज्यों का संघ भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक में वर्णित है, याद रखना है। चेलैया समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बड़े क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। चेलैया समिति का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में, याद रखना है, उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। निम्नलिखित में से किस क्रांति का संबंध कोको उत्पादन या फिर चमड़ा उत्पादन से है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भूरी क्रांति का जो संबंध है ये कोको उत्पादन या फिर चमड़ा उत्पादन से संबंधित है। इसके अलावा महत्वपूर्ण कृषि उत्पादन और यहाँ पर क्रांतियाँ लिखे हैं जो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। पहला दिया गया है हरित क्रांति किससे संबंधित है? खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से, रजत क्रांति अंडा उत्पादन से, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से, कृष्ण क्रांति बायोडीजल उत्पादन से, लाल क्रांति टमाटर या फिर मांस उत्पादन से, गुलाबी क्रांति झींगा मछली उत्पादन से। गन्ने का उचित और पारिश्रमिक मूल्य यानी एफआरपी अनुमोदित करता है। तो देखिए आर्थिक मामलों पर कैबिनेट समिति का अनुमोदित करता है, ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, दांडी मार्च दांडी मार्च की समाप्ति किस तिथि को हुई? दांडी मार्च की समाप्ति किस तिथि को हुई? छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को हुई। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। गांधी के जीवन काल में घटी निम्न घटनाओं का काल क्रम सही नहीं है। कौन सा मतलब इसमें काल क्रम जो है सही नहीं है? तो देखिए पहला दिया गया है चौरी चौरा घटना। तो देखिए चौरी चौरा जो घटना ये पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को हुआ था, ये करेक्ट है। दूसरा दिया गया है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को, ये भी करेक्ट है। पूना समझौता चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को, ये भी करेक्ट है। और पाँच चौ, चौथा ऑप्शन जो दिया गया है भारत छोड़ो आंदोलन, तो भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? आठ आठ या नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को हुआ था, ठीक है। नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को जो है भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, तो यहीं पर ये गलत है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आज़ाद हिंद फौज के साथ सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन कब किया? तो देखिए अस्थायी सरकार का गठन जो है भारत में 21 अक्टूबर 1943 को किया, ठीक है। तो answer हो जाएगा option B. Question number fourteen है, सती प्रथा का उन्मूलन किया गया। सती प्रथा का उन्मूलन किया गया तो अठारह सौ उनतीस के नियम सत्रह के द्वारा, अठारह सौ उनतीस के नियम सत्रह के द्वारा जो है सती प्रथा का उन्मूलन किया गया। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन पर ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक रखें। जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सकेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहावियों के विद्रोह को कुचलने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को जाता है? बहावियों के विद्रोह को कुचलने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को जाता है? तो ये लॉर्ड एल्गिन प्रथम को जाता है, ठीक है, लॉर्ड एल्गिन प्रथम को जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत शव को दफनाने के अवशेष अवशेष मिले हैं, इसमें शव के सिर किस दिशा में रखे मिले हैं? तो देखिए इसमें शव के जो सिर हैं ये उत्तर दिशा में रखे मिले हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। किस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म को दो संप्रदायों संप्रदायों में विभाजन हो गया था? किस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म का दो संप्रदायों में विभाजन हो गया था? किसमें हो गया था? तो ये ऑप्शन डी में हो गया था, चतुर्थ में, ठीक है। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर कैवल्य की प्राप्ति हुई? महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर कैवल्य कैवल्य की प्राप्ति हुई? तो ये रिजुपालिका नदी के तट पर प्राप्ति हुई, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। दुनिया में कुल कितने देश हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दुनिया में कुल कितने देश हैं? तो देखिए एक सौ पंचानवे देश हैं, याद रखना है कितने हैं, एक सौ पंचानवे। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार लगभग दो सौ इक्यावन देश हैं विश्व में। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार जो है लगभग दो सौ इक्यावन देश और प्रदेश मौजूद है, लेकिन यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका द्वारा प्रदान की गई मान्यता के अनुसार विश्व में जो है एक सौ छियानवे देश एक सौ छियानवे देश हैं। हालांकि आधिकारिक तौर पर एक सौ पंचानवे देशों को जो है मान्यता प्राप्त है। तो याद रखना है कितने देश हैं, एक सौ पंचानवे देश हैं। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन है? आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन है? मखलीपुत्र है आजीवक संप्रदाय के संस्थापक, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। किस मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल कहा जाता है? किस मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल कहा जाता है? किसको बोला जाता है? तो देखिए ये बोला जाता है शाहजहां को, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दीन दीवान ए अर्ज किस विभाग से संबंधित था? दीवान ए अर्ज किस विभाग से संबंधित है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। सैन्य विभाग से संबंधित था, सी आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री है, बसावन व दसवंत किस शासक के दरबारी चित्रकार थे? बसावन व दसवंत किस शासक के दरबारी चित्रकार थे? तो ये अकबर के दरबारी चित्रकार थे, याद रखना है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें बताना है कि कौन जो है सुमेलित नहीं है। पहला नरौरा, ये उत्तर प्रदेश में है, सुमेलित है। दूसरा कुंडन कुंडन कुलम, कुंडन कुलम कर्नाटक में नहीं है। कुंडन कुलम कहाँ है? तमिलनाडु में है। कुंडन कुलम कहाँ है? तमिलनाडु में है, याद रखना है तमिलनाडु। बाकी ये, ये करेक्ट है। काकरापाड़ा गुजरात में, तारापुर महाराष्ट्र में। तो ऑप्शन बी यहाँ पर जो है चौबीस का बी करेक्ट हो जाएगा। अड़तीसवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के मध्य स्थित है? अड़तीसवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के मध्य स्थित है? तो ये उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य स्थित है, ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छे ईंधन का गुण नहीं है? तो कौन सा एक अच्छे ईंधन का गुण नहीं है? तो देखिए यहाँ पर एक एक ऑप्शन पढ़ते हैं। ईंधन का ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए, तो ये इसका गुण है, अच्छे ईंधन का गुण है। दूसरा दिया गया है जलने पर ज़्यादा से ज़्यादा अपशिष्ट व हानिकारक गैसों का उत्सर्जन होना चाहिए, तो ये जो है इसका गुण नहीं है, तो ऑप्शन बी ही यहाँ लगता है करेक्ट है। तीसरा पढ़ लेते हैं, ईंधन का प्रज्वलन ताप न तो कम न ही ज़्यादा होना चाहिए, तो देखिए ये भी ईंधन के बारे में जो है ये सत्य है, यहाँ पर सत्य इसका गुण ये नहीं है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। तो देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विटामिन से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। विटामिन बी सेवन की बात करें तो विटामिन बी सेवन की कमी से क्या होता है? तो इसकी कमी से बाल झड़ते हैं, ठीक है। विटामिन बी सेवन की कमी से क्या होते हैं? बाल झड़ते हैं। Vitamin B twelve, vitamin B twelve प्रणासी आरक्तता होना। विटामिन ई की बात करें तो बाजपन उत्पन्न होना, बाजपन उत्पन्न होना विटामिन ई की कमी से। विटामिन के रक्त जो है थक्का इसकी कमी से नहीं बनता है, तो याद रखना है। तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई है, तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई इनमें से कौन सा है? तो प्रकाश वर्ष के द्वारा जो है तारों की मध्य जो दूरी होती है उसको ज्ञात किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? कौन सा रोग जो है पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? तो ये है वर्णांधता। वर्णांधता जो है पुरुषों में ज़्यादातर देखने को मिलते हैं, इसमें कलर पहचानने में प्रॉब्लम होती है इस रोग के अंदर, याद रखना है आपको। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं के अंदर का एक प्रोटीन है और यह निम्न में से किसका वहन करता है? तो देखिए हीमोग्लोबिन जो है किसका वहन करता है? ऑक्सीजन का वहन करता है, याद रखना है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बिना तापमान में बदलाव के परिवर्तन होने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा है, तो क्या है? गुप्त ऊष्मा। ऊष्मा की मात्रा गुप्त ऊष्मा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। बत्तीस देखते हैं, निम्नलिखित निम्नलिखित कोशिका अंगों में से किसमें न्यूक्लिक अम्ल नहीं पाया जाता है? तो देखिए किसमें जो है न्यूक्लिक अम्ल नहीं पाया जाता है? तो जीव द्रव्य में जो है नहीं पाया जाता, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का अच्छा स्रोत नहीं है? तो विटामिन ए का अच्छा स्रोत इनमें से कौन सा नहीं है? मछली का तेल विटामिन ए का अच्छा स्रोत है, पालक भी है। जंतुओं के यकृत एवं गुर्दे ये जो है विटामिन ए का अच्छा स्रोत नहीं है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। विटामिन ए आम जो है ये विटामिन ए का अच्छा स्रोत है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौंतीस देखते हैं, धातुओं में सबसे कम घनत्व वाला तत्व कौन सा है? धातुओं में सबसे कम घनत्व वाला तत्व बताना है इसमें, तो लिथियम जो है सबसे कम घनत्व वाला तत्व, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। प्राकृतिक रबड़ के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही बताना है प्राकृतिक रबड़ के बारे में। तो देखिए पहला ही कथन जो है सत्य है, यह एक प्राकृतिक बहुलक है और इसमें लोचदार गुण होते हैं, तो ये प्राकृतिक रबड़ के बारे में करेक्ट है। किसी तत्व का रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन तय करता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किसी तत्व का रासायनिक गुण कौन तय करता है? इलेक्ट्रॉन की संख्या तय करता है, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देवप्रयाग किन नदियों के संगम पर स्थित है? देवप्रयाग किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो ये भागीरथी और अलकनंदा के संगम पर स्थित है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा बीचों बीच गुजरती है? कर्क रेखा किन राज्यों से बीचों बीच गुजरती है? तो ये मध्य प्रदेश से जो है बीचों बीच गुजरती है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कहाँ निम्नलिखित में से कहाँ सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है? तो जैव विविधता जो है सबसे अधिक कहाँ पाई जाती है? तो देखिए ये पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में, ठीक है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में जो है सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है इन चारों में बताना है आपको। तो पहला दिया गया है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, तो ये मध्य प्रदेश में है। रोहला राष्ट्रीय उद्यान ये गुजरात में नहीं है, कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, रोहला जो है ये हिमाचल प्रदेश में है। सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान उड़ीसा में है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन शीत सागरीय जलधारा नहीं है? शीत महासागरीय जलधारा नहीं है, इनमें से कौन सा? तो देखिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगलुआस जो है, अगलु अगलुहास जो है ये शीत महासागरीय जलधारा नहीं है। बाकी ये तीनों है बेंगुएला, हम्बोल्ट और लेब्राडोर, तीनों जो है ये शीत महासागरीय जलधारा है। अगलुहास जो है नहीं है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो कावेरी नदी को बोला जाता है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, ये आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। ऑप्शन क्वेश्चन है, लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ स्थित है? लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम, ऑप्शन है आपके पास अहमदाबाद, चंडी चंडीगढ़, नई दिल्ली, हैदराबाद। तो दोस्तों यदि आपको इसका answer पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आप इन क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन अपना स्कोर कर पाए हैं वो अपना कमेंट में बता सकते हैं, कितना स्कोर आप कर पाए हैं, ठीक है। और चैनल मतलब वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में एक बेल आइकन आएगा उसे ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। ऑल नोटिफिकेशन पर जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक होगा तभी मिलेगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।